हेलो गाइस, तो welcome back to my channel Technical Pirie. तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है how to clear WhatsApp all chats. तो मैं भी आपको बताऊंगा कि आप कैसे कर कर whatsapp पर जो आपने यहाँ पर चैट वगैरह किया हुआ है, ठीक है, उस सभी चैट को आप कैसे कर कर डिलीट कर सकते हैं एक साथ पर, वही मैं आपको आज यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो इसके लिए क्या करना है मैं आपको बताऊँगा। पहला जो स्टेप है, आपको whatsapp को ओपन कर लेना है। whatsapp को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है एक ऑप्शन, यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन, तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक कर लेना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है एक ऑप्शन सेटिंग्स, तो आपको सेटिंग्स को भी ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है एक ऑप्शन, ये हो गया आपका चैट का ऑप्शन, तो आपको chats को ओपन कर लेना है। Chats को ओपन करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे पर आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है chat history का ऑप्शन, तो आपको वहाँ पर भी क्लिक कर लेना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर चार ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको क्लियर ऑल chats करना है, ठीक है, जो आपने चैट वगैरह किया हुआ है वही सिर्फ आपको डिलीट करना है, तो आपको क्या करना है, क्लियर ऑल चैट पर क्लिक कर देना है। इसको मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कर देना है क्लियर मैसेज, ठीक है। क्लियर मैसेज पर यहाँ पर क्लिक करते ही मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर अभी बैक जाकर, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा दो यहाँ पर कन्वर्सेशन था, ठीक है। इसको मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा कौन सा चैट वगैरह था, सभी चैट जो है डिलीट हो गया है। यहाँ पर भी मेरा कितना चैट था सभी डिलीट हो गया। तो आपको कितना चैट रहेगा सभी डिलीट हो जाएगा। अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कॉन्वर्सेशन वगैरह होता है, ठीक है, सभी का जो नाम वगैरह आता है, सभी का नाम जो एक साथ पर अगर आपको कॉन्वर्सेशन सभी एक साथ पर डिलीट करना है, ठीक है, तो इसके लिए क्या करना है, आपको सेम स्टेप करना है। थ्री डॉट पर जाना है, सेटिंग्स पर जाना है और आपको chats पर जाना है, chat history पर जाना है और आपको कर देना है क्लियर ऑल चैट, और सॉरी डिलीट ऑल चैट, ठीक है। डिलीट ऑल चैट पर क्लिक करने से क्या होगा कि सभी चैट जो है डिलीट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं पूरा चैट जो यहाँ से डिलीट हो गया। तो आप ऐसे कर कर इसको डिलीट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.